फलो को हमेशा स्वाद के साथ साथ सेहत के लिए भी जाना जाता है हमारे याँ फलो का राजा आम को कहा जाता है जिसका स्वाद तो अनुखा होता ही है उसकी खुश्बू भी दूर से ही सबको अपनी तरब खींचने लगती है लेकिन क्या कोई फलो का राजा ऐसा हो सकता है जो खाने में तो वेहट टेस्टी लगे लेकिन उसकी महक आपको नाग भौसी कोड़ने पर मजबूर कर दे नमस्कार आप देख रहे हैं वर्ट टू वर्ड नियूस और आज हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसे खल के बारे में जिसका स्वात तो आपको जन्नत का एहसास करा देगा मगर उस से आती बदबू आपको पल भर में जहन्नुम में पहुचा देगी और भी बहतरीन वीडियोज के लिए हमारे यूट्यूब चैनल वर्ड टू वर्ड नियूस को अभी सब्सक्राइब करें टेस्टी मगर बदबूदार फल है डूरियन कठाल जैसे दिखने वाले इस फल का नाम है डूरियन यह फल दक्षिनपूर एशिया में मलेशिया, थाइलेंड, इंडोनेशिया और फिलिपीन जैसे देशों में पाया जाता है डूरियन से निकलने वाले बदबू इतनी तेज होती है कि इसकी तुलना लोग सड़े हुए अंडे, नाली में सड़ रहे कचरे और गले सड़े लहसुन की बदबू से करते हैं थाइलेंड में अगर ये फल लेकर आप किसी पब्लिक ट्रांस्पोर्ट में चड़ेंगे तो संभाव है इसकी बदबू से परेशान होकर लोग आपकी पिटाई कर दें मलेशिया में तो इसे पब्लिक प्लेस पर खाने पर भी बैन लगा दिया गया है इससे निकलने वाली बदबू की वज़ा से या पहले ही होटलों और पब्लिक ट्रांस्पोर्ट में बैन हो चुका है हलांकि डूरियन बेहत रसदार फल है और स्वादिश्ट भी है इसलिए इसे इन देशों में फलों का राजा बुलाया जाता है इस पर चारों और काटे होते हैं आकार में ये कुछ 12 इंच लंबा होता है और इसका डाइमीटर लगभग 6 इंच का होता है ये वज़न में लगभग 3 किलो का होता है डूरियन में विटामिन C, फॉलिक एसिड, B6 और विटामिन A पाया जाता है साथी इसमें potassium, iron, calcium, sodium, zinc, phosphorus जैसे mineral और protein भी पाया जाता है जिसे बेहध हिल्दी बनाते हैं हलांकि डूरियन आजकल किसी और कारण से भी मशूर हो रहा है दरसल यह फल, mobile phone, laptop और यहां तक की electric कारों को भी चार्ज कर सकता है वज्ञानिकों ने इस फल से एक बेहध हलका और छिद्रत material बनाने में काम्यावी हासिल की है इसे aerosils कहा जाता है यह aerosils great super capacitor हैं जो उर्जा को भंडार की रूप में रखने और फिर उसे बातने का काम कर सकते हैं super capacitor छोटे आका की बैक्टरी में भी बड़ी मात्रा में और बेहत कम समय में उर्जा का भंडार जमा कर सकती है इस उर्जा से mobile phone, tablet और laptop को कुछी सेकेंड की भीतर में चार्ज किया जा सकता है अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है इसे जरूर से जरूर लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल वर्टो वर्ड नियूस को सब्सक्राइब करें